हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ palakpaneerkirecipe. बिल्कुल देसी स्टाइल में आज हम palakpaneer बनाएंगे। देसी स्टाइल इसलिए क्योंकि आज हम इसे कुकर में नहीं, मिट्टी की हांडी में बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए palakpaneer बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए आधा केजी के करीब मैंने palak लिया है, जिसको मैंने धो के अच्छे से काट लिया है। थोड़ा सा अदरक, 20 से 25 कली लहसुन, जीरा, एक तेज पत्ता, दो हरी मिर्च और दो लाल मिर्च, एक कटोरी प्याज जिसको मैंने मोटा-मोटा काट लिया है, आधा कटोरी मलाई, आधा कटोरी बेसन, आधा गिलास पानी और 200 ग्राम के करीब पनीर। देखिए मैंने मिट्टी की हांडी ली है, उसमें मैंने आधा गिलास पानी डाला है और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है। आप चाहे तो इसे कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे हांडी में बनाऊंगी और धीमी आंच पे पकाऊंगी। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ palak. अब डालेंगे इसमें एक चम्मच नमक और दो हरी मिर्ची। अब हम इसे ढककर आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारा palak पक रहा है तब तक हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। मैं मसाला पीसने के लिए मोम जिस्ते का इस्तेमाल करूंगी, आप चाहे तो मिक्सी का उपयोग कर सकते हैं। सबसे पहले मैं डालूंगी प्याज, अदरक, लहसुन और इन सभी को मैं मोम जिस्ते में दरदरा कूट लूँगी। इसमें से थोड़े से प्याज और लहसुन तड़के के लिए भी बचा कर रखेंगे। आप चाहे तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। देखिए मसाले को मैंने दरदरा पीस के तैयार कर लिया है। अब इसको मैं एक कटोरी में निकाल लेती हूँ। एक बर्तन लेंगे, उसमें बेसन डाल के हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के उसको मिक्स करेंगे। इसको अच्छे से मिलाते हुए घोलेंगे, इसमें गांठ नहीं पड़नी चाहिए।
देखिए, हमें ऐसा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तीस मिनट हो गई है और हमारा palak भी अच्छे से पक गया है। अब मैंने इस तरह का एक घमना लिया है, इसकी सहायता से मैं इसका बारीक पेस्ट बनाऊंगी। आप इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं। देखिए, मैंने घमने की सहायता से इसका बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। जो मैंने पहले बेसन का घोल बनाकर तैयार किया था उसे भी मैं इसी में डाल दूंगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो मसाला पीसा हुआ था उसको भी इसमें डाल देंगे। एक बात का ध्यान रखें, हांडी के नीचे कम आंच रखें, ज़्यादा आंच करेंगे तो हमारी हांडी टूट जाएगी। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और आधा गिलास के करीब पानी डाल देंगे और इसको ढककर धीमी आंच पर पकने के लिए छोड़ देंगे। इसे हम 10 मिनट तक पकाएंगे। 10 मिनट हो गई है और हमारा palak अच्छे से पककर तैयार हो गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब मैं इसमें तड़का लगाऊंगी। तड़के के लिए मैं एक कढ़ाई लूँगी, उसमें दो चम्मच देसी घी डालूंगी। आप चाहे तो सरसों तेल या रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी डालने से इसका टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। घी अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच जीरा, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, लहसुन की साबुत कलियां और प्याज। और चलाते हुए इनको गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। देखिए, मसाला हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे एक पिंच हींग और दो बारीक कटे हुए टमाटर। अब मैं इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक, जिससे टमाटर अच्छे से गल जाएं।
टमाटर को हम ढककर पकने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक ये पकते हैं तब तक हम पनीर फ्राई कर लेते हैं। पनीर फ्राई करने के लिए हम लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। घी गर्म हो गया है, अब इसमें डालूँगी मैं पनीर और पनीर को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। देखिए पनीर अच्छे से फ्राई हो गया है, अब मैं गैस बंद कर दूंगी और टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें पका हुआ palak डाल देंगे। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाना क्योंकि ये पहले से ही पका हुआ है। palak मिक्स हो गया है, अब हम इसमें मलाई डालेंगे और इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए मलाई अच्छे से मिक्स हो गई है, अब हम इसमें फ्राई किया हुआ पनीर डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए हमारा देसी स्टाइल से palakpaneer बनके तैयार हो गया है। इसे हम कद्दूकस किए हुए पनीर से गार्निश करेंगे। आप इसे एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाकर खाइए। ये देखने में जितना खूबसूरत लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी है। अगर आपको मेरी palakpaneerkirecipe पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और ऐसी ही नई रेसिपी रोज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.